दोस्तों, कहानी में आ चुका है कुछ ट्विस्ट और आ गया है एक ऐसा व्यक्ति जो कि कह रहा है मैं हूं shivani kumari का बॉयफ्रेंड। shivani kumari का कथित बॉयफ्रेंड आ चुका है और एक बड़े मीडिया प्लेटफॉर्म पर आकर के इंटरव्यू दे रहा है और लोगों को चीख चीख करके बता रहा है कि मैं shivani kumari का बॉयफ्रेंड हूं, लेकिन shivani bigg boss के घर के अंदर ये कह रही है कि मेरा कोई भी बॉयफ्रेंड नहीं है। आखिर इसका मकसद क्या है? ये shivani को क्यों बदनाम कर रहा है? क्या किसी से पैसे मिले हैं इसको, या फिर इसकी कोई और साजिश है? इन सारी बातों का पर्दाफाश करेंगे हम इस वीडियो में। वीडियो को ध्यान से देखिएगा। दोस्तों, बात करते हैं, जैसे ही मैं सुबह सुबह मैंने मोबाइल खोला, देखा कि एबीपी न्यूज़ पे एक बड़ा प्लेटफॉर्म है, वहां पर एक इंटरव्यू दिख रहा था। वहां एक व्यक्ति बैठा था, फलाने मिश्रा मिश्रा जी बैठे हुए थे और बता रहे थे कि मैं shivani kumari का बॉयफ्रेंड हूं। आप ये समझिए, कोई भी एक ऐसा व्यक्ति निकल करके आता है, एक बड़े मीडिया प्लेटफॉर्म पर सीधे जाकर के इंटरव्यू दे देता है, उसके पहले उसका कोई भी वीडियो जारी नहीं होता, उसके पहले shivani के साथ कहीं भी वो किसी को दिखाई नहीं देता। वो आकर के बोलता है कि मैं shivani kumari का बॉयफ्रेंड हूं और shivani kumari घर के अंदर जब ये पूछा जाता है कि क्या तुम्हारा कोई बॉयफ्रेंड है, तो वो वहां पर डिनाई कर देती है, जिससे मुझे बहुत हर्ट हुआ है। अरे भाई, ये shivani अगर बिग बॉस के अंदर, घर के अंदर हम मान भी लेते हैं कि तुम shivani kumari क्या बॉयफ्रेंड है, तो वो shivani kumari का जो वहां पर बिग बॉस के घर के अंदर है वो कोई कोर्ट रूम तो नहीं है, आपकी अदालत तो नहीं है, कोई ऐसा इंटरव्यू तो नहीं है जहां पर बिल्कुल सारी बातें बोलनी होती। हो सकता है वो सबके सामने वो बातें ना लानी चाहते हो, लेकिन जो तुम्हारा इंटरव्यू देखा मैंने तो साफ समझ में आ गया कि तुम्हारी क्या मंशा है, तुम ऐसा क्यों कर रहे हो। हम आपको बता दें कि जो ये व्यक्ति हैं मिश्रा जी, आज से तीन साल पहले इन्होंने shivani के साथ कई गाने शूट किए थे और उन्हीं गानों के शूट के दौरान की कुछ फोटोग्राफ्स ये एबीपी न्यूज़ पे दिखाते हुए कहते हैं कि हम shivani kumari के बॉयफ्रेंड हैं। अब शंका कहाँ से हुई कि या तो ये व्यक्ति फेम पाना चाहता है। shivani kumari आज फेमस हो चुकी हैं, पूरा इंडिया जान रहा है, पूरा वर्ल्ड जान रहा है, बिग बॉस जैसे बड़े प्लेटफॉर्म पर हैं, तो shivani के बहाने खुद फेमस होने के लिए या तो इसने साजिश रची है, दूसरी चीज या फिर ये बिग बॉस के घर में एंट्री पाना चाहता है। ये सोचता है शायद हम ऐसा करेंगे तो मेकर्स वाइल्ड कार्ड एंट्री दे देंगे, लेकिन भाई पहले बोलना सीख ले। पूरा जो भी सत्रह अठारह मिनट का इंटरव्यू है, जब आप उस इंटरव्यू को देखेंगे तो समझ में आ जाएगा कि ये बंदा कुछ भी अपनी बात तक नहीं बोल पाता। दो तीन चीजें इसको रटवा करके भेजी गई हैं और ये वही चीजें वहां पर बार बार रिपीट कर रहा है और जो मैडम इंटरव्यू ले रही हैं वो चीजें पूछ रही हैं तो उसी बात में निगेटिव और उसी बात में पॉजिटिव दोनों तरह की बातें बोल देता है। ये बोलता है एक्चुअल में shivani ऐसी नहीं है, वो फेक कर रही है सब कुछ। shivani जिस तरीके से बात कर रही है वो फेक कर रही है, क्योंकि जब वो मुझसे बात करती है तो वो बिल्कुल नॉर्मल बात करती है, जिस तरीके से सारे लोग बात करते हैं। वो गांव की भाषा में नहीं बोलती है, उसको काफ़ी कुछ इंग्लिश बोलना भी आता है, मैंने उसको इंग्लिश बोलना सिखाया है, ऐसा भाई साहब बोलते हैं। इसके बाद ये बोलते हैं कि जब उससे पूछा जाता है कि आपकी shivani से लास्ट टाइम बात कब हुई थी, तो कहते हैं कि मेरी दो महीने पहले बात हुई थी। भाई यार कैसे बॉयफ्रेंड हो यार, आपकी गर्लफ्रेंड बिग बॉस के घर पे जा रही है, आपको पता ही नहीं कि हम जा रहे हैं, और दो महीने पहले आपकी बात हुई थी, मतलब दो महीने पे फिर कोई कन्वर्सेशन ही नहीं हुआ, पता ही नहीं चला भाई साहब को कि वो बिग बॉस के घर के अंदर गई और ये हुआ वो हुआ। फिर इनसे पूछा जाता है कि भाई आपको ऐसा क्यों लगा, बोले मैं तो बिग बॉस देखता नहीं हूँ, लेकिन मेरे घर वाले बिग बॉस देखते हैं, और उन उन्होंने वहां पर सुना कि shivani बोल रही है कि जो है मेरा कोई बॉयफ्रेंड नहीं है, तो मुझे बहुत हर्ट हुआ और मैं बहुत दुखी हो गया कि अब shivani घर से बाहर आएगी तो मुझको पहचानना बंद कर देगी। तो भाई अगर तुम्हारा प्यार है, प्यार ऐसा नहीं होता कि आप अपने प्यार को सरेआम नीलाम कर रहे हैं, आकर के बड़े न्यूज़ चैनल पे बैठ करके उसको बदनाम कर रहे हैं, क्योंकि जितने भी जवाब इस व्यक्ति ने दिए हैं वो सारे के सारे जवाब ऐसे हैं जिससे साफ तौर पे यह स्पष्ट होता है कि ये सिर्फ बदनाम करने के पीछे एक बड़ी साजिश रची गई है। इसके पीछे कोई भी हो सकता है। क्या बिग बॉस के अंदर बैठे किसी कंटेस्टेंट का दिमाग हो सकता है, या बिग बॉस के घर के अंदर कोई ऐसा व्यक्ति जो नहीं चाहता कि shivani जीते तो बाहर ये करवाया जा सकता है, एक नंबर। दूसरी चीज, ये बंदा खुद बिग बॉस के अंदर वाइल्ड कार्ड एंट्री पाना चाहता है और फेमस होना चाहता है shivani के नाम पे। इसकी बातों से साफ तौर से ये झलकता है कि किसी न किसी ने इसको पुश करके भेजा है, किसी न किसी के द्वारा ही यहाँ पर आया है, और इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे पहुंचने के पीछे एक बहुत बड़ा गेम होता है। क्योंकि मैं मीडिया फील्ड से हूँ, मुझे पता है कि सारा सब कुछ एक बड़ा प्लानिंग के तहत काम किया जाता है। ये सारा ऐसा नहीं होता कि कोई बंदा जाएगा बोल देगा मैं shivani का बॉयफ्रेंड हूँ, मेरा इंटरव्यू करवा लो, ये सारी चीज़ नहीं होती। और तीन साल पहले इसने shivani के साथ जो शूट किए थे उसके दौरान की फोटो ये दिखाता है। इसकी रिसेंटली कोई फोटो नहीं है, आप चेहरा देख करके भी उसमें फोटोज जो दिखाई गई हैं फोटो देख करके भी जान जाएंगे। आपको यूट्यूब पे चैनल भी मिल जाएगा, इस पे shivani के साथ में जो इसने वीडियोस बनाए हैं उस पर यहाँ पर दिख जाएगा। ये बार बार ये साबित करने की कोशिश करता है कि shivani फेक है, वहां पर जो दिखा रही है वो सारी चीजें फेक दिखा रही है, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, एक बात और बोलता है कि shivani जो गरीब गरीब वाला दिखा रही है, shivani अब गरीब नहीं है, इसने यूट्यूब से अच्छा पैसा कमाया है, वो वहां पे गरीब होने का दिखा रही है। बॉयफ्रेंड है उसका, तो सपोर्ट करने आया है या कि उसको विरोध करने आया है?
मतलब इस इन सारी बातों से समझ में आता है, क्लियर समझ में आता है कि इसलिए भेजा गया है तुझे कि मतलब shivani की मार्केट को डाउन कर सके, उसकी इमेज खराब कर सके, जिससे कि बिग बॉस के अंदर इसका प्रभाव पड़े। और फिर बोलता है कि इसका जो मैनेजर है वही इसका बॉयफ्रेंड है, मुझे अभी पता चला। अगर आप किसी के बॉयफ्रेंड हैं तो उसके लाइफ के बारे में सब कुछ आपको पता होना चाहिए। आपको अब पता चल रहा है कि अभिषेक इसका बॉयफ्रेंड है। फिर कहता है कि मैं पहले चाहता था कि shivani जीते, लेकिन अब नहीं चाहता। वो बात आती है कि बार बार बेहोश होने वाली बात पूछती है मीडिया कि वो shivani kumari बेहोश हो जाती हैं जब कोई बात हर्ट होती है, तो कहता है कि वो जो अंदर बेहोश हो रही है बार बार, ऐसा तो कुछ नहीं था, वो सारा सब कुछ फेक कर रही है। और एक बार हम शूट कर रहे थे तो शूट के दौरान बेहोश हुई थी। वो इस बात को इसलिए एक्सेप्ट कर रहा है क्योंकि ऑलरेडी इस चीज़ का ब्लॉक पड़ा हुआ है कि इसने सूट चल रहा था, सूट के दौरान shivani बेहोश हुई थी तो मजबूरी थी उसकी, अगर इस बात को एक्सेप्ट नहीं करता तो दिक्कत हो जाती। तो यहाँ पे तो दो बातें दोनों में अंतर आ रहा है कि जो अंदर कर रही है वो नाटक है और जो बाहर बेहोश हुई वो रियल है। तो यही बात तो क्लियर करना था बिग बॉस को कि बाहर रियल में बेहोश होती है या फिर केवल घर के अंदर ही हो रही है। तो इसने क्लियर कर दिया कि नहीं, हाँ वो बाहर बेहोश होती है। अब उससे पूछा जाता है कि आप क्या करना चाहते हैं shivani के लिए, मतलब ऐसा क्या, तो बोलता है कि मैं अभी बिग बॉस के घर के अंदर जाना चाहता हूँ और जाके वहाँ shivani को समझाना चाहता हूँ कि तुमने ऐसा क्यों किया, और अब मैं चाहता हूँ कि वहाँ अंदर से जाकर के उसको सपोर्ट करूँ और जीते। भाई आप बाहर से भी सपोर्ट कर सकते हो, बाहर से अच्छी खासी वोटिंग करा सकते हो, लेकिन आपको अंदर ही जाना है। पता है क्यों? क्योंकि आपको खुद ही फेम पाना है, shivani को सपोर्ट आपको नहीं करना, आप खुद फेम पाना चाहते हैं, इसलिए सारी चीजें कर रहे हैं। अब एक बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन आता है और उस क्वेश्चन से बहुत कुछ आपको समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन आता है कि अरमान और पायल मलिक के घर जब shivani जाती है शादी में, और जिस बात को लेकर बिग बॉस में बड़ा बखेड़ा खड़ा करती हैं पायल मलिक आकर के कि इसको खाना डाल दे, तो ये सारी बातें, इस पे आप क्या कहना चाहते हैं, मीडिया पर्सन उसे पूछती हैं। तो कहता है कि वो जब वहां पर गई थी तो ऐसा कुछ मतलब बहुत अच्छा था अरमान के यहाँ पे, और फिर जो है ब्लॉग भी बना के shivani ने डाला तो बड़ा बढ़िया सब कुछ ब्लॉग बना के डाला था, लेकिन फिर जो बिग बॉस के अंदर सारी चीज़ें निकल करके आ रही हैं तो पता नहीं ऐसा क्यों shivani कर रही है। मतलब अगर तुम बॉयफ्रेंड हो तो तुमको तो एक एक बात बताएगी कि मैं वहां गई फिर मेरे साथ ऐसा हुआ, और मैं भी हो सकता है कि आप अगर बॉयफ्रेंड हो तो वो आपको साथ में लेके वहां जाती, लेकिन आप तो कहीं दिखाई नहीं दिए। तो ये सारी चीजें हैं जो कि निकल करके आ रही हैं, और सस्ती फेम पाने का शायद एक अच्छा तरीका है कि आप कोई भी व्यक्ति फेमस हो रहा है उसको अपने आप खुद का बॉयफ्रेंड उसको घोषित कर दो कि हम खुद बॉयफ्रेंड ने बोले कि मैं अपने घर ले गया, अपनी मम्मी पापा से सबसे मिलवाया और मेरी शादी की बात हुई, फिर हमने कहा कि एक काम करते हैं, हम दोनों लोग सफल हो जाते हैं, अपना अपना सक्सेस हो जाते हैं, फिर हम लोग शादी कर लेंगे। तो भाई सफल होने देना उसको, वो बिग बॉस के घर के अंदर है, वो सफल हो रही है, तो फिर बीच में आके मीडिया ट्रायल क्यों कर रहे हो? कह रहा है कि वो मैं तो इसलिए मीडिया पे आया हूँ कहीं ऐसा ना हो कि shivani घर से बाहर आकर के मुकर जाए। तो भाई उसको अब जरूर मुकर जाएगी, तूने जो हरकतें करी है ना, तो अगर रियल में भी उसका बॉयफ्रेंड है तब वो तो अब तो पक्का मुकर जाएगी। वैसे होता तो एक बार सपोर्ट करता अगर आप तो तो कुछ अच्छा ही होता। लेकिन जिस तरीके से इन्होंने हरकतें करी हैं इससे साफ तौर से स्पष्ट होता है या तो ये सस्ती फेम पाना चाहते हैं या तो किसी के द्वारा भेजे गए हैं। आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि ये बंदा क्या रियल में shivani का बॉयफ्रेंड है या फिर किसी ने इनको भेजा है या फिर ये सस्ती फेम पाकर के बिग बॉस के घर के अंदर एंट्री पाना चाहते हैं। कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। बिग बॉस रिलेटेड एक एक इन्फॉर्मेशन आपको इसी चैनल पर मिलेगी, जुड़े रहिए चैनल पर।